वो सहायक आएगा, वो आत्मा जो सत्य प्रगट करता है और पिता की ओर से निकलता है मैं तुम्हारे पास पिता की ओर से भेजूंगा और वो मेरी गवाही देगा और तुम भी मेरे गवाहो क्योंकि तुम आरम से मेरे साथ रहे हो ये बाते मैंने तुमसे इसलिए कही कि तुम ठोकर ना खाओ वे तुम्हें आराधनाले से निकाल देंगे वो भी समय आता है कि जो कोई तुम्हें मार डालेगा वो समझेगा कि मैं परमिश्वर की सिवा करता हूँ लोग ऐसा इसलिए करेंगे कि उन्होंने न पिता को जाना न मुझे जानते हैं परन्तु ये बाते मैंने तुमसे इसलिए कही कि जब समय आएगा और वे ऐसा करेंगे तो तुम याद करोगे जो मैंने कहा है मैंने आरम में तुमसे ये बाते इसलिए नहीं कही क्योंकि मैं तुम्हारे साथ था परन्तु अब मैं अपने भेजने वाले के पास जाता हूँ और तुम में से कोई मुझसे नहीं पूछता मैं कहां जा रहा हूँ जो अब मैंने तुम्हें बताया तो तुम्हारे मन शोक से भर गए तो भी मैं तुमसे सच-सच कहता हूँ कि मेरा जाना तुमारे लिए अच्छा है अगर मैं नहीं गया तो वो सहायक तुमारे पास नहीं आएगा परन्तु यदि मैं जाओंगा तो उसे तुमारे पास भेजूंगा वो आकर संसार को पाप और धार्मिक्ता और न्याय के विशे में निरुत्तर करेगा वे पाप में इसलिए है कि वे मुझे पर विश्वास नहीं करते और धार्मिक्ता के विशे में इसलिए कि मैं पिता के पास जा रहा हूँ और तुम मुझे फिर ना देखोगे और न्याय के विशे में इसलिए कि संसार का सरदार दोशी ठहराया गया मुझे तुमसे और भी बहुत सी बाते कहनी है परन्तु अभी तुम उन्हें सेह नहीं सकते परन्तु जब सत्य का आत्मा आएगा तो तुम्हें सत्य के मार्क पर ले चलेगा वो अपनी और से नहीं कहेगा परन्तु जो कुछ सुनेगा वही कहेगा और आने वाली बाते तुम्हें बताएगा वो मेरी महिमा करेगा क्योंकि वो मेरी बातों में से लेकर तुम्हें बताएगा जो कुछ पिता का है वो सब मेरा है इसलिए मैंने कहा कि आत्मा मेरी बातों में से लेकर तुम्हें बताएगा